कुलार गोल्ड फिल्ड यानि की KGF जहां से सोना निकाला जाता है 1902 में वहां से सोना निकालने के लिए बड़ी बड़ी मशीने लगाई गई थी जो सिर्फ बिजली से चलती थी लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि 1902 में इंडिया में कहीं भी बिजली का उत्पादन होता ही नहीं था तब पहली बार इंडिया में हाइड्रो पावर प्लांट लगाया गया था जिसका नाम था कावेरी इलेक्टरिक पावर प्लांट ये बात इसलिए भी बड़ी थी कि तब 1902 में सिर्फ जापान के टोक्यो में ही बिजली पैदा हुआ करती थी गाइस केजियेफ को सप्लाई करने के लिए जो पावर प्लांट लगाया गया था उससे बिजली इतनी जादा पैदा हुई कि आसपास के शेरों में भी बिजली सफलाई की गई तब बैंगलोर इंडिया का पहला ऐसा सिटी बना जहां पर बिजली पहुँची थी एक 20 साल का लड़का कैंसर से लड़ रहा था हालत इतनी खराब थी कि वो कैंसर की आखरी स्टेज पर था डॉक्टर्स का कहना था कि शायद वो अगले 2-3 घंटे में अपनी जान गबा दे उसकी आखरी इच्छा क्या थी पता है उसकी आखरी इच्छा ये थी कि वो प्रभास यानि की बाहुबली से मिलना चाहता था वो प्रभास का बहुत बड़ा फैन था जैसे ही ये बात प्रभास तक पहुँची प्रभास ने अपनी शूटिंग बीच में ही रोग दी और वो तुरंत हस्पताल उस लड़के से मिलने पहुँचे वहाँ जाके सबसे पहले उन्होंने उस लड़के को किस किया और उसके साथ एक घंटा बिताया जानने वालों का ये तक कहना है कि जो लड़का अगले दो तिन घंटे में मरने वाला था वो लड़का इस इंसिडेंट के बाद यानि कि प्रभास से मिलने के बाद लगबग 10 दिन तक जिया ऐसे ही प्रभास को डार्लिंग नहीं कहते